नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास general remedies in the law of tort. तो इसमें सबसे पहले जो रेमेडी है वो एक तो जुडिशियल रेमेडी है, दूसरी एक्स्ट्रा जुडिशियल रेमेडी है। जुडिशियल रेमेडी मतलब कोर्ट के द्वारा या कोर्ट के अंदर जो भी होता है फैसला उसको जुडिशियल रेमेडी कहा जाएगा। और जो आउटसाइड कोर्ट है यानी कि जो पार्टीज के आपस में हो सकता है या कोई और मेथड हो सकता है, उनको कहा जाता है एक्स्ट्रा जुडिशियल रेमेडी। तो इसमें सबसे पहले चलिए देखते हैं कि जुडिशियल रेमेडीज में हमारे पास क्या क्या है। तो जुडिशियल रेमेडी में है हमारे पास सबसे पहले डैमेजेस, दूसरा है इंजंक्शन और तीसरा है specific restitution of the property. तो यहाँ पर जुडिशियल रेमेडीज में सबसे पहले देखते हैं डैमेजेस। डैमेजेस जो है दोस्तों वो सबसे प्राइमरी रेमेडी है इन लॉ ऑफ टोर्ट। इस बात को ध्यान में रखिएगा कि लॉ ऑफ टोर्ट के अंदर सबसे पहले जो उम्मीद या एक्सपेक्टेशन होती है कि भाई डैमेजेस दिए जाएंगे, मेरा जितना नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जाएगी। और जहां तक इसके पर्पस की बात करें तो पर्पस ये है कि भाई जो रॉन्ग डूअर है उसको पनिशमेंट दी जाए कि भाई देखो तुमने ये गलत किया था तो तुमको उसकी भरपाई करनी पड़ेगी। और वो पर्सन जिसके खिलाफ रॉन्ग कमिट किया गया है यानी कि प्लेंटिफ, उसको ये कहा जाता है कि भाई देखिए आपका नुकसान हुआ था तो हमने भरपाई आपकी कर दी। तो ये एक तरह से डैमेजेस का एक तरह से आप कह लीजिए कि रिलीफ या रेमेडी जो दी जाती है उसका पर्पस मेनली यही होता है। और ज़्यादातर मौक़ों में यही होता है कि डिफेंडेंट चाहे या ना चाहे, यानी कि उसका जो एक्ट था रॉन्गफुल एक्ट जिसकी वजह से प्लेंटिफ को नुकसान हुआ था, वो चाहे इंटेंशनल हो या नॉन इंटेंशनल हो, उसको डैमेजेस जो है वो देने ही पड़ते हैं। अगर जो नुकसान हुआ है वो उसका डायरेक्ट कंसिक्वेंसेस है उसके एक्ट का, यानी कि जो उसने एक्ट किया था उससे ही वो नुकसान हुआ है। इसमें बॉडीली इंजरी यानी कि जो भी आपके शरीर को कोई नुकसान हुआ है, इंजरी हुई है, उसको देखा जाएगा और उसकी ग्रेविटी ऑफ इंजरी, सीरियसनेस यानी कि वो कितनी घातक है आपके लिए, जस्टिस, इक्विटी और गुड कॉन्शियस जो है उसको भी ध्यान में रखा जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो लॉ ऑफ टोर्ट है वो कोई ऐसा कोई वेल सेट पैटर्न पर तो चलता नहीं है। यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं और डैमेजेस को देते वक्त उनका ध्यान रख सकते हैं। अब दोस्तों इसी के अंदर देखते हैं कि काइंड्स ऑफ डैमेजेस यानी कि डैमेजेस जो है वो कितनी तरह के हो सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले है हमारे पास नॉमिनल डैमेजेस या नामात्र के डैमेजेस। इस सिचुएशन में क्या होता है कि जो प्लेंटिफ हो सकता है उसका राइट जो है वायलेट हुआ हो, पर कोर्ट को ये लगता है कि भाई इसमें राइट तो वायलेट हुआ है पर डैमेजेस नहीं हुए हैं, यानी कि नुकसान कोई भी नहीं हुआ है। तो इसलिए क्योंकि उसका राइट वायलेट हुआ है, उसके पास राइट है कि वो कोर्ट जाए, अब कोर्ट को उसको सुनना पड़ेगा और कोई ना कोई रेमेडी उसको देनी पड़ेगी। तो जनरली क्या होता है कि कोर्ट जब देखता है कि भाई नुकसान तो उसको हुआ नहीं है, तो कोर्ट कहता है कि भाई ठीक है हम आपको नॉमिनल या नामात्र के डैमेजेस दे देते हैं। इसके लिए एक एग्जांपल जो है हमारे पास वो एशवे वर्सेस वाइट के भी है, जहां पर कि प्लेंटिफ को रोका जाता है इलेक्शन में वोट करने से, उसका कैंडिडेट जीत जाता है, यानी कि अल्टीमेटली उसको कोई नुकसान नहीं होता है, फिर भी उसको एक शिलिंग का जो डैमेजेस जो है वो दिए जाते हैं क्योंकि उसका राइट वायलेट हुआ है और इसकी भरपाई जो है वो उसको कोर्ट जो है वो एक टोकन के रूप में कर देता है। नेक्स्ट है हमारे पास सब्सटैंशियल, रियल या कंपनसेटरी डैमेजेस भी इनको कहा जाता है। ये फ्रेंड्स एक्चुअल डैमेजेस है, यानी कि जितना नुकसान हुआ है उतनी भरपाई कर दी जाती है। और इसका पर्पज ये है कि जो प्लेंटिफ है ना उसको दोबारा से उसी स्थिति में लाया जा सके जिसमें कि वो था नुकसान होने से पहले। जैसे मान लीजिए अगर मैं प्लेंटिफ हूँ, मेरा दस रुपये का नुकसान हो गया है, तो कोर्ट कहेगा कि भाई ठीक है आप इसको दस ग्यारह बारह रुपये दे दो, ताकि ये दोबारा से उसी पोजीशन में चला जाए जो कि इसकी नुकसान होने से पहले थी। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि नो गेन नो लॉस। इसमें हमारे पास एक लक्ष्मी नारायण का केस भी है। इसमें कोर्ट ने कहा था कि breach of the promise to marry, यानी कि अगर आपने किसी से ये वादा किया है कि आप शादी करेंगे किसी से और अगर आप उसका ब्रीच करते हैं तो आपको जो है वो डैमेजेस देने पड़ सकते हैं लॉ ऑफ टॉर्ट के अंडर। और यहाँ पर ग्राउंड जो है आपके वो फिजिकल पेन हो सकता है, इनडिग्निटी हो सकती है, reducing of the chances of marriage, यानी कि अगर किसी का रिश्ता टूट जाता है तो उसकी वजह से उसके फर्दर जो चांसेस है मैरिज होने के वो भी कम हो जाते हैं। या फिर एक सोशल स्टिग्मा या दाग लग जाना सामाजिक तौर पे कि भाई इसकी शादी टूट गई, क्यों टूटी, तो वो सारी जो चीज़ें हैं वो कंसिडरेशन में लेके जो है वो दिए जा सकते हैं डैमेजेस। और ये जो डैमेजेस हैं वो सब्सटैंशियल हो सकते हैं, यानी कि उसका जो भरपाई है वो उतनी की जा सकती है जितना कि उसका नुकसान हुआ है। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों कंटेम्प्चुअस डैमेजेस। यहाँ पर क्या होता है फ्रेंड कि डैमेजेस बहुत कम होते हैं। कंटेम्प्चुअस डैमेजेस जो है वो किन किन सिचुएशन में हो सकते हैं। पहली सिचुएशन जहाँ पर कोर्ट को लगता है कि भाई प्लेंटिफ जो है वो इतना क्लेम या इतने डैमेजेस जो है डिजर्व नहीं करता है। दूसरा जहाँ पर कि कोर्ट को लगता है कि भाई इस तरह के केसेस जो है ना वो कोर्ट में नहीं लेकर आने चाहिए। और तीसरा जहाँ पर कि जो कोर्ट है उसका जो ओपिनियन है रिगार्डिंग the damages जो कि दिए जा सकते हैं प्लेंटिफ को, उसके बारे में ओपिनियन बहुत लो है, यानी कि कहीं ना कहीं कोर्ट को लगता है कि भाई ये इतने डैमेजेस नहीं होने चाहिए। ये सारी जो सिचुएशन है वो फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस पर डिपेंड करती है, है ना। जहाँ पर कि प्लेंटिफ का अपना फॉल्ट हो जिसकी वजह से कि उसका नुकसान बढ़ा, तो वहाँ भी कोर्ट कह सकता है कि भाई आपने तो अपना नुकसान खुद करवाया है तो इसलिए आप डिजर्व नहीं करते। या इस तरह की और भी सिचुएशन जो है वो अराइज हो सकती है जहाँ पर कि कोर्ट को लगे कि भाई ये तो डे टू डे रूटीन का काम है, अब इतने छोटे-छोटे मैटर्स को आप कोर्ट में मत लाओ, यहाँ पर कोर्ट का टाइम ख़राब कर रहे हो या इस तरह की चीज़ें, या इसमें आपको डैमेजेस नहीं हो सकते। अगर हम आपको डैमेजेस देने लग पड़े तब तो इस तरह के कई इंसिडेंट जो है सोसाइटी में होते हैं, तब तो हम सभी को डैमेजेस ही देते रहेंगे, यानी कि इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। पर यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो है वो नॉमिनल डैमेजेस से अलग है, क्योंकि नॉमिनल के केस में आपको नुकसान नहीं होता है, यानी कि आपको डैमेज नहीं होता है। यहाँ पर वो कह रहा है कि डैमेजेस होंगे, पर कोर्ट को लगेगा कि भाई ये आदमी डिजर्व नहीं करता है, लो ओपिनियन है कोर्ट का, या कोर्ट को लगता है कि इस तरह के केस आपको कोर्ट में नहीं लेकर आने चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों एग्जाम्पलरी डैमेजेस, प्यूनिटिव डैमेजेस या विंडिकेटिव डैमेजेस। यहाँ पर क्या होता है कि जो डैमेजेस जो होते हैं उनकी राशि या अमाउंट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि जो नुकसान हुआ है उससे भी ज़्यादा वो हो सकती है। इसीलिए इनको कहा जाता है एग्जाम्पलरी, यानी कि एक एग्जाम्पल सेट कर देते हैं कि भाई आप दोबारा से ऐसा काम मत करना, या दूसरों के लिए भी कि भाई इस तरह का काम मत करना वरना आपको डैमेजेस जो है वो बहुत ज़्यादा देने पड़ेंगे। इसीलिए प्यूनिटिव भी इनको कहा गया है कि एक तरह से पनिशमेंट के रूप में दिए जाते हैं ये। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो यही है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि भाई जो रॉन्ग डूअर है या जो अदर्स हैं, है ना, सोसाइटी के लोग, उनको एक एग्जाम्पल सेट करना कि इस तरह का काम मत करिए।
और इन डैमेजेस को देने का एक कारण और भी हो सकता है कि जो इंजरी की गई है या नुकसान जो किया गया है वो मैलिशियसली या इंटेंशनली किया गया, यानी कि दुर्भावना से किया गया है, जानबूझकर किया गया है। इसलिए जो पनिशमेंट जो है और सख्त देने के इरादे से डैमेजेस आपके जो हैं वो एग्जाम्पलरी या प्यूनिटिव या विंडिकेटिव हो सकते हैं। इसमें रुक्स वर्सेस बर्नार्ड का एक केस लॉ है इंग्लिश हमारे पास, जिसमें कि हाउस ऑफ लॉर्ड ने यह तय किया था कि एग्जाम्पलरी डैमेजेस जो हैं वो किन सिचुएशन में हो सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले जो है वो है injury caused is illegal, arbitrary and painful of government servant, यानी कि जो इंजरी हुई है वो गवर्नमेंट सर्वेंट के द्वारा की गई है और ऐसी इंजरी इलीगल है, आर्बिट्रेरी है और पेनफुल है। तो यहाँ पर जो एक वेटेज दिया गया है कि गवर्नमेंट सर्वेंट जो कि ऑलरेडी जानता है सब कुछ कि भाई आपको प्रोटेक्ट करना है किसी का इंटरेस्ट, अगर वो इस तरह की चीज़ करता है इलीगली तो उस पर फिर आप एग्जाम्पलरी डैमेजेस दे सकते हैं। नेक्स्ट है नंबर टू, जहां पर डिफेंडेंट का कंडक्ट अपने आप को बेनिफिट देने का हो, यानी कि इस तरह की जो इंजरी होगी उससे बेनिफिट या लाभ कौन ले रहा है, वो डिफेंडेंट ले रहा है, तो उस केस में भी एग्जाम्पलरी हो सकते हैं। और नंबर तीन कहा गया है statutory provision for such damages, यानी कि इस तरह के डैमेजेस की जो प्रोविजन है वो स्टैट्यूटरी लॉ के अंडर दी गई है कि भाई जो डैमेजेस होंगे वो क्या होंगे, वो एग्जाम्पलरी या प्यूनिटिव या फिर विंडिकेटिव होंगे। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों जनरल और स्पेशल डैमेजेस। जनरल डैमेजेस में वो डैमेजेस आते हैं जो कि कोर्ट प्रेज्यूम करता है, है ना। किसी का एक्सीडेंट हो गया तो भाई ठीक है, एक्सीडेंट हो गया तो उसकी भरपाई करनी पड़ेगी, उसका जो खर्चा होगा, जो उसका मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे वो सारे बेयर करने पड़ेंगे और वो जो डैमेजेस के अंदर इंक्लूड होंगे। और इस तरह के डैमेजेस की आपको कोई बहुत ज़्यादा डिटेल अपने सूट के अंदर नहीं देनी पड़ती है कि भाई ये हो गया ये हो गया, क्योंकि वो तो ऑलरेडी अंडरस्टूड है कि भाई एक्सीडेंट हुआ है तो एक्सीडेंट हुआ है तो उसकी भरपाई तो करनी पड़ेगी। अब आते हैं स्पेशल डैमेजेस। अब इनको जो लॉ है वो प्रिज्यूम नहीं कर पाता है और प्लेंटिफ पर यह ड्यूटी है कि वो जब अपनी प्लेंट ड्राफ्ट करे या सूट फाइल करे तो उसमें इनको मेंशन करे और इसमें इंक्लूड हो सकते हैं लॉस ऑफ फ्यूचर अर्निंग, यानी कि मान लीजिए अगर एक्सीडेंट हुआ तो एक्सीडेंट की वजह से क्या हुआ कि जो व्यक्ति काम करता था अब वो पूरी ज़िंदगी काम नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से क्या हुआ उसको लॉस ऑफ अर्निंग, यानी कि जो वो कमा सकता था उसका उसको नुकसान हो गया, जो लॉस हो गया। अब ये चीज़ जो है वो स्पेसिफिकली आपको मेंशन करनी पड़ेगी पूरी डिटेल के साथ अपने प्लेंट या सूट के अंदर। और इसमें कोर्ट ऑफ लॉ जो है वो भी बहुत सारी चीज़ों को कंसीडर करेगा, फैक्ट, सर्कमस्टांसेस, एज कितनी है उस आदमी की, कितनी लॉस हुआ है, कितनी इसकी एजुकेशन है, अगर ये आगे जाके कुछ बन सकता था तो वो क्या बन सकता था, यानी कि वो पूरे जो उसके एस्पेक्ट्स हैं वो खंगाले जाएंगे और उसके बाद इनको डैमेजेस को दिया जाएगा। नेक्स्ट है प्रोस्पेक्टिव या कंटिन्यूस डैमेजेस। अब जैसे कि इसका वर्ड है प्रोस्पेक्टिव, भावी यानी भविष्य में होने वाला, ये उसको क्लेम करने की बात कहते हैं, यानी कि ऐसे डैमेजेस जो कि भविष्य में होने वाली चीज़ों पर इफेक्ट करेंगे वो भी आप क्लेम कर सकते हैं। हालांकि इनको क्लेम करना इतना आसान नहीं होता है क्योंकि वो सारी चीज़ें, वो सारे फैक्ट, सर्कमस्टांसेस, मेडिकल रिपोर्ट और बहुत सारी चीज़ों को आपको अपनी प्लेंट या सूट के अंदर लिखना पड़ेगा, वो कोर्ट को बताना पड़ेगा। और ऐसा इसलिए है क्योंकि कोर्ट ये कहता है कि जब भी आपको कोई इंजरी होती है ना तो आप उसके लिए क्या करें, डैमेजेस क्लेम करें उसी एक प्लेंट या उसी एक सूट के अंदर, क्योंकि ऐसा नहीं है जैसे मान लीजिए आपका एक्सीडेंट हुआ और आपको खरोंच आ गई सिर पे, तो आपको लगा कि खरोंच है तो इसको ठीक करने के लिए इतने ही डैमेजेस होने चाहिए, पर इंटरनल इंजरी भी आपको हो चुकी थी और आप उसका पता नहीं लगा पाए या मेडिकल ट्रीटमेंट में वो चीज़ उस वक्त सामने नहीं आई और उसकी वजह से आपको एक साल या दो साल बाद वो चीज़ उभर के सामने आती है, तो फिर उस वक्त जब आप कोर्ट जाओगे तो कोर्ट आपको इनकार कर देगा डैमेजेस देने से। क्यों? क्योंकि कोर्ट कहता है कि जितनी भी कंट्रोवर्सी आपके एक कॉज ऑफ एक्शन से अराइज होती है उन सभी को आप क्लेम करें अपने सूट या प्लेंट के अंदर, और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो फिर वो क्या होगा, वो एक तरह से एंडलेस प्रोसेस में चली जाएगी, है ना। जैसे कि आपको एक साल बाद उसी एक्सीडेंट की वजह से सिर में प्रॉब्लम हुई, अगले तीन साल बाद उसी एक्सीडेंट की वजह से कुछ और चौथी प्रॉब्लम, पांचवी प्रॉब्लम या इस तरह से अराइज होना शुरू होती हैं, तो कोर्ट कहता है कि भाई इन सब चीज़ों को मैं नहीं मानता, मैं ये मानता हूँ कि एक ही लिटिगेशन या एक ही प्लेंट या सूट के अंदर आप इन चीज़ों को क्लेम करें। अब यहाँ पर इसीलिए इसको डिफिकल्ट होता है क्लेम करना, क्योंकि भविष्य में क्या होगा किसी चोट की वजह से इसका अंदाज़ा लगाना जो है अपने आप में बहुत आसान नहीं होता है। और ये जो रूल था one action for all damages जो था वो डिसाइड किया गया था फिटर वर्सेस व्हील के केस में। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास मेजर्स ऑफ डैमेजेस, यानी डैमेजेस हो गए हैं वो किस तरह के हैं किस तरह के नहीं हैं वो भी चीज़ डिसाइड हो गई है। अब उसको देखना है कि भाई इसमें कितना पैसा या कितना मॉनेटरी बेनिफिट जो है वो देना चाहिए, यानी कितने डैमेजेस होने चाहिए, ये जो है वो डिसाइड करना कोर्ट का काम है। और इसको लेकर कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड रूल नहीं है, यानी कि हम ऐसा कहें कि भाई ये रूल है इसके अंडर कोर्ट ऐसा ऐसा कर सकता है, तो वो कोई एक चीज़ नहीं है। यानी कि ये बहुत से फैक्ट्स, बहुत से सर्कमस्टांसेस और बहुत सी चीज़ों पर डिपेंड करता है कि भाई कितने डैमेजेस जो हैं वो दिए जाएं। इसमें टाइप्स ऑफ the wrongs, यानी जो रॉन्ग किया गया है वो किस तरह का है, प्लेंटिफ क्या करता है, डिफेंडेंट क्या करता है, यानी कि उनके प्रोफेशंस कैसे हैं, इंजरी जो है वो मेंटल है या फिजिकल है, या फिर वो प्रेजेंट है या फ्यूचर है, या फिर वो नॉर्मल है या बहुत ज़्यादा ग्रीवियस या सीरियस है। इन सारी चीज़ों को अपने कंसिडरेशन में लिया जाता है और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको आगे देखने को मिलेगी। जहाँ तक बात करें पिक्यूनरी लॉस की, यानी कि मनी से रिलेटेड जो लॉस है उसको, तो उसके लिए जो है बहुत सी चीज़ों को देखा जाता है, जैसे कि फ्यूचर पिक्यूनरी लॉस, यानी कि किसी भी आदमी को किसी तरह का कोई नुकसान होता है और उस नुकसान की वजह से जो फ्यूचर में उसको बेनिफिट होना था वो नहीं होगा। अब वो नहीं होगा तो वो क्या होगा, लॉस हो जाएगा, तो उस लॉस को देखा जाएगा। या फिर और जितने भी सोर्सेस थे उनसे जो जो बेनिफिट उसको हो सकते थे वो नहीं हुए, ठीक है जी, उन सबको भी देखा जाएगा कि जो बेनिफिट आने थे वो नहीं आएंगे। इसमें हमारे पास बेनहम वर्सेस गैम्बलिंग का केस लॉ है, जिसमें कि डिटर्मिनेशन ऑफ डैमेजेस कैसा होना चाहिए उसको डिसाइड किया था कोर्ट ने। और इसमें कोर्ट ने कहा था कि भाई जो डैमेजेस फिक्स करने हैं ना, अगर कोई डिसीज्ड आदमी है तो उसको देखना पड़ेगा, उसकी हेल्थ को देखना पड़ेगा, उसका जो फ्यूचर का जो एक एम है, जो फ्यूचर के उसके पर्सपेक्टिव है कि फ्यूचर में वो क्या कर सकता है, उस चीज़ को कंसिडरेशन में लेना पड़ेगा। अगर उसकी वाइफ्स है तो उसके फ्यूचर एक्सपेंसेस क्या होंगे उसको भी कंसिडरेशन में लेना पड़ेगा। और वह एक साल में कितनी कमाई कर रहा है उसको number of the expected years, यानी कि जितना वो जी सकता था उसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए।
और अगर उसकी विडो यानी कि जो उसकी बेवा है, अगर उसको किसी तरह का कोई बेनिफिट मिल रहा है उसकी स्टेट से जिससे कि उसकी इनकम बढ़ रही है, तो उसको भी कंसिडरेशन में लेना चाहिए, जहां पर कि उस विडो के बेनिफिट जो है वो रिड्यूस हो सकते हैं। और अगर पति अपना पूरा जीवन जीता है तो फिर पत्नी के उससे पहले गुजर जाने की या उसकी डेथ उससे पहले हो जाने का जो एक एक्सपेक्टेशन है उसको भी काउंट किया जाना चाहिए। विडो के चांसेस ऑफ रीमैरी, यानी कि जब विडो कोई हो जाती है औरत, उसका पति मर जाता है, तो उसमें ये भी चांसेस रहते हैं कि भाई अगर वो जवान है या उसकी उम्र छोटी है तो वो क्या कर सकती है, वो रीमैरी कर सकती है। तो उस सिचुएशन में उसको जो बेनिफिट रीमैरिज से होंगे वो भी आपको कंसिडरेशन में लेने चाहिए। तो ये सब जो चीज़ें थी उसमें डिसाइड की गई। पर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है उसने सिंपली ये कहा कि भाई आप एज ऑफ the deceased देखिए, यानी जो गुजर गया है उसकी एज देखिए, इनकम ऑफ the deceased कि उसकी इनकम कितनी है, और नंबर ऑफ the dependents कि उस पर कितने आश्रित लोग हैं। इन सब चीज़ों को आप कंसिडरेशन में ले सकते हैं जब भी आप डैमेजेस को डिटरमाइन करते हैं। इसके अलावा दो थ्योरीज भी हैं दोस्तों, एक तो है इंटरेस्ट थ्योरी और दूसरी है मल्टीप्लायर थ्योरी। इंटरेस्ट थ्योरी के अंडर कहा जाता है कि मान लीजिए एक पति की डेथ हो जाती है और उसकी पत्नी जो भी उसको इनकम अवेलेबल हो सकती थी उसके पति के जीते रहते हुए, उतनी अमाउंट जो है उसको पर मंथ जो है वो मिलनी चाहिए, और इसको लेकर आप एक अमाउंट जो है वो बैंक में जमा करवा दीजिए जिसका कि ब्याज उसको पर मंथ जो है उतना मिलता रहे। तो इसीलिए इसको इंटरेस्ट थ्योरी कहा गया है। हालांकि इसको बड़ा परफेक्ट नहीं माना जाता है क्योंकि इसमें जो वैल्यू होती है मनी की वो ऊपर नीचे होती रहती है, तो उस हिसाब से फिर वो चीज़ें हो सकता है फ्यूचर में उतना मैच ना करें, या फिर जो इन्वेस्टमेंट को लेकर एक अवेयरनेस जो थी उसको भी क्वेश्चन उठाया गया था कि भाई हो सकता है कि जो डिसीज्ड का डिपेंडेंट है वो उतना ज़्यादा पढ़ा लिखा ना हो या उसको इतनी इन्वेस्टमेंट ना आती हो, तो फिर उसमें भी दिक्कत आ सकती है। दूसरी है मल्टीप्लायर थ्योरी। इसमें क्या है कि जो डिसीज्ड का डिपेंडेंट है उसको जितना लॉस हुआ है फ्यूचर का, उसको पर ईयर कैलकुलेट करके उसको रेस्ट ऑफ the year, यानी कि जितने उस डिसीज्ड के ईयर एक्सपेक्टेड लाइफ हो सकती थी उसके साथ उसको मल्टीप्लाई करके उसको एक मुश्त दे दीजिए। और इसमें जो डिसीज्ड है और जो उसका डिपेंडेंट है उन दोनों की जो एज ऑफ सर्वाइविंग है, यानी कि वो कितना जी सकते थे, उन सब चीज़ों को अकाउंट में लिया जाएगा, यानी कि उन सब चीज़ों को कोर्ट के द्वारा कंसीडर किया जाएगा। अब दोस्तों कुछ और केस लॉ देख सकते हैं जिससे कि हमें और आसानी होगी समझने में कि भाई मेजरमेंट ऑफ the damages कैसे किया जाता है। तो इसमें सबसे पहले है हमारे पास Union of India versus Savita Sharma, जिसमें कि एक 18 साल की लड़की होती है जिसका कि एक्सीडेंट होता है। एक्सीडेंट में उसकी टांग जो है घुटने से नीचे पूरी तरह से अलग हो जाती है, जिसमें कि कोर्ट ने ये कंसीडर किया कि भाई इस लड़की को डेफिनेटली बहुत ज़्यादा दर्द हुआ होगा जब ये हादसा हुआ होगा, और उसके बाद क्योंकि वो आर्टिफिशियल लेग को यूज़ कर रही है तो उसको भी पहनने में, खोलने में, उससे चलने में बहुत सारी दिक्कत हो गई और इस लेग को जो था वो साल दर साल जो था वो बदलना भी पड़ता था। इस एक्सीडेंट की वजह से उसके चांसेस ऑफ मैरिज, यानी कि वो शादी करने के जो उसके चांसेस थे वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित हुए हैं या रिड्यूस हुए हैं। इसलिए कोर्ट ने उसको मेडिकल एक्सपेंसेस, Pain and suffering, permanent disablement, other expenses और, और हर साल जो उसकी लेग का रिप्लेसमेंट होगा उसके लिए भी एक्सपेंसेस फिक्स किए। नेक्स्ट है पूरन चंद वर्सेस कुलवीर सिंह, जिसमें कि कोर्ट ने कहा कि भाई अगर कोई आदमी सरकारी एम्प्लॉय है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और उसके प्रमोशन के चांसेस बनते हैं और उसको कोई इंजरी हो जाती है और अगर उसकी प्रमोशन के जो चांसेस हैं वो प्रभावित होते हैं उस इंजरी से, तो उसमें भी आपको फिर वो कंपनसेशन जो है ऐड करना पड़ेगा। नेक्स्ट है Hira Lal road transport versus miss Meena. इसमें क्या होता है कि एक जवान लड़की का एक्सीडेंट होता है जिसमें कि उसके सामने के दांत जो है तीन चार वो टूट जाते हैं और वो इस तरह से टूटते हैं कि उनको रिप्लेस भी नहीं किया जा सकता। और कोर्ट जो है इसमें वो चालीस हज़ार रुपये का कंपनसेशन जो है वो ग्रांट करता है। और साथ ही कोर्ट कहता है कि भाई इस तरह के जब हम केसेस को डील करते हैं तो फिर कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला जो है वो काम नहीं करता है, यानी कि हम अपने डिस्क्रिप्शन पर अकॉर्डिंग टू the situation जो है वो डैमेजेस को तय कर सकते हैं। नो फ्रेंड, नेक्स्ट है damages for the personal injuries. ये दो तरह के हो सकते हैं, एक तो नॉन पिक्यूनरी लॉस और दूसरा पिक्यूनरी लॉस, यानी कि एक ऐसा लॉस जिसको कि हम पिक्यूनरी जब मनी से रिलेटेड नहीं मान सकते हैं डायरेक्टली, एक दूसरा जो है डायरेक्टली जो है वो मनी से रिलेटेड होता है। नॉन पिक्यूनरी में आता है pain and suffering and loss of expectation of life. अब दूसरी तरफ है पिक्यूनरी लॉस जो कि रिलेटेड है कंसिक्वेंशियल एक्सपेंसेस, यानी कि आपका जो मेडिकल बिल बनता है, अगर आपको इंजरी हुई है तो आपके खर्चा होता है, है ना, हॉस्पिटल जाओगे आप उस पर खर्चा करोगे। और साथ में है इसके लॉस ऑफ अर्निंग, यानी जो आपने कमाना था आप वो भी नहीं कमा पा रहे हैं, यानी कि आप कोई जॉब करते हैं या प्राइवेट जॉब करते हैं, जो प्राइवेट काम करते हैं, तो आप वो अगर इंजरी की वजह से नहीं कर पा रहे हैं या आगे वो नहीं कर पाएंगे तो वो भी एक तरह का लॉस है डायरेक्टली आपको मॉनिटरी। तो ये सब जो है वो पिक्यूनरी लॉस में आते हैं और दूसरे नॉन पिक्यूनरी लॉस में। तो चलिए इनको ब्रीफली थोड़ा डिस्कस भी कर लेते हैं। सबसे पहले नॉन पिक्यूनरी लॉस को, तो इसमें जैसे कि मैंने कहा था पेन एंड सफरिंग, यानी कि आपको दर्द हो रहा है, आप सफ़र कर रहे हैं, कष्ट हो रहा है आपको बहुत लंबे समय तक। कई बार ऐसा होता है कि जो मेडिकल सर्जरी आप पर परफॉर्म की जा रही है वो बहुत दर्दनाक होती है, या उसके बाद होने के बाद भी आपको काफ़ी कष्ट होना पड़ता है, या अगर आप ठीक हो गए तब भी आपको जो कंटिन्यूसली पेन से गुजरना पड़ता है, यानी कि पेन, दर्द या सफरिंग जो भी है वो आपको present as well as future की हो सकती है, तो उसको भी कंसिडरेशन में लिया जा सकता है। और इसमें इंटेंसिटी ऑफ the pen, यानी कि जो सफरिंग या पेन है वो कितनी हो रही है, कितनी तीव्र हो रही है, वो भी जो ध्यान में रखी जाती है। नंबर टू है loss of expectation of life, जिसमें कि इंजरी की वजह से आपका जो लाइफ स्पैन है शॉर्ट हो जाता है, यानी कि अगर कोई इंजरी हुई है आपको जिसकी वजह से आपको नुकसान हुआ है और डॉक्टर कहते हैं कि भाई अगर आपने सत्तर साल जीना था तो अब आप पचास या चालीस साल ही जी पाओगे। इस हेडिंग के अंदर कुछ हमारे पास केस लॉ है जो कि इस तरह से है। यॉर्कशायर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, इसमें दोस्तों एक नौजवान जो कि बीस साल का होता है जो कि एपिलेंट यानी कि यॉर्कशायर जो है उसका एम्प्लॉय होता है, वो during course of the employment मर जाता है, यानी कि उनकी जॉब करते हुए उसकी डेथ हो जाती है। और उसकी जो माँ होती है वो यॉर्कशायर के अगेंस्ट जो है केस फाइल करती है जिसमें कि वो कहती है कि भाई आपने मेरे बेटे की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी, यानी कि उसकी जो ज़िंदगी जीनी थी उसने 20 साल के बाद, उसको छोट किया है, यानी कि उसको ख़त्म कर दिया है। और साथ ही साथ उसके फ्यूनरल एक्सपेंसेस, यानी कि जो भी उसके दाह संस्कार या क्रियाक्रम में खर्चे हुए हैं उसको भी मुझे दीजिए। ट्रायल कोर्ट जो है वो 500 पाउंड का कंपनसेशन देता है, पर जब अपील जाती है कोर्ट ऑफ अपील में तो वो जो है उसको हज़ार पाउंड का कंपनसेशन दे देते हैं, यानी कि उसको इंक्रीज़ कर देते हैं। मामला पहुंचता है हाउस ऑफ लॉर्ड के पास और हाउस ऑफ लॉर्ड जो है उसको रिड्यूस करके 500 पाउंड कर देता है। और ऐसा करने के लिए हाउस ऑफ लॉर्ड ये तर्क देता है कि जो भाई मनी है या पैसा जो है उसकी वैल्यू जो है वो ढाई गुना बढ़ चुकी है। नेक्स्ट केस लॉ है हमारे पास आसाराम का, जिसमें कि प्लेंटिफ जो है उसके बेटे की डेथ हो जाती है और वो 4 लाख रुपए का कंपनसेशन जो है उसकी डिमांड करता है। कोर्ट जो है वो डिफेंडेंट को लाइबल ठहराता है, साथ में 12% जो है वो इंटरेस्ट या ब्याज जो है उसको देने का ऑर्डर करता है, जिसमें कि कोर्ट कहता है कि भाई हमने ये जो डिसाइड किया है वो इस बेसिस पे किया है कि जो लड़का जिसकी डेथ हुई है वो यंग था, उसकी निश्चित अर्निंग भी थी पर मंथ, उसके पिता की जो उम्र है इस वक्त वो 62 ईयर्स है, उसके ग्रैंडफादर की डेथ जो है वो 195 यानी कि पचानवे साल की उम्र में हुई, उसका ग्रेट ग्रैंडफादर जो था उसकी डेथ जो थी वो 99 ईयर की हुई। तो उसमें कोर्ट ने कहा कि भाई इसके अगर ग्रैंडफादर, ग्रेट ग्रैंडफादर और उसके पिता की भी अभी बासठ साल की उम्र है तो इसकी भी एक्सपेक्टेंसी जो लाइफ की होगी वो अच्छी होगी और उसी के बेस पर हम क्या करेंगे, डैमेजेस को फिक्स करेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों रेखा जैन का केस, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने नॉन पिक्यूनरी डैमेजेस जो थे उनका दायरा थोड़ा बढ़ाया, जिसमें कि डैमेजेस फॉर मेंटल शॉक या फिजिकल शॉक जो है वो भी इंक्लूड किया गया। पेन एंड सफरिंग तो पहले से थी और कोर्ट ने कहा ये कंटिन्यू करेगी। Damages for loss of amenities यानी कि जो सुख सुविधा है उसके लिए, damages for loss of expectation of life, inconvenience, hardship, discomfort, disappointment, frustration and mental stress in life. तो ये थी नॉन पिक्यूनरी की थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन और उससे रिलेटेड केस लॉ। अब आगे चलते हैं पिक्यूनरी लॉस या पिक्यूनरी डैमेज। इसमें सबसे पहले है लॉस ऑफ अर्निंग कैपेसिटी। इसमें लॉस ऑफ अर्निंग और loss of capacity of earning दोनों इंक्लूड है। लॉस ऑफ अर्निंग यानी कि जो ऑलरेडी आप कमा रहे हैं, अगर आप किसी नौकरी पेशे में हैं, आपकी इंजरी हो जाती है, आप बेड रिडन हो जाते हैं या आपको उसके लिए अनफिट करार दिया जाता है, तो आपकी अर्निंग तो लॉस होगी। एक होता है कैपेसिटी कि भाई मैं अभी पढ़ रहा हूँ पर मैं अच्छा पढ़ रहा हूँ, अच्छा मेरा ब्राइट फ्यूचर हो सकता है, तो उसमें अगर आपको इंजरी हो जाती है तो फिर हो सकता है कि आपकी कैपेसिटी या आपकी क्षमता जो है वो वो नहीं रहे जो कि हो सकती थी। नेक्स्ट है इसके अंदर मेडिकल एक्सपेंसेस। अब ये भी present as well as future हो सकते हैं। भाई इंजरी होगी आपको तो आपको ट्रीटमेंट तो दिया जाएगा, अब ट्रीटमेंट दिया जाएगा तो उस पर खर्चा तो कुछ ना कुछ होगा। अब वो प्रेजेंट हो सकता है, यानी कि आपकी अगर सर्जरी हो रही है एक्सीडेंट के बाद तो वो क्या होगा, वो तो एट the time present हो गया। पर मान लीजिए कि अगर आपको डॉक्टर कहते हैं कि भाई नहीं, आपको तो ऐसी इंजरी हुई है कि आपको ता उम्र ये दवाई लेनी पड़ेगी या ये ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा या इस तरह से आपको कोई केयर टेकर रखना पड़ेगा इसके लिए, इस इंजर्ड आदमी के लिए, ताकि इसकी देखभाल हो सके, तो वो क्या हो जाएगा, वो फ्यूचर मेडिकल एक्सपेंसेस हो जाएंगे। और साथ ही साथ इसमें इक्विपमेंट का भी खर्चा हो सकता है, कोई मेडिकल इक्विपमेंट यूज़ करने हो, डॉक्टर की फीस हो सकती है, कॉस्ट ऑफ स्पेशल केयर जैसे कि मैंने कहा, कॉस्ट ऑफ स्पेशल इक्विपमेंट यानी कि वो बहुत ही खास इक्विपमेंट हो सकता है जिसकी कि आपको ज़रूरत पड़ सकती है, या फिर इसके साथ साथ गुड हेल्थी न्यूट्रिशियस फूड, यानी कि अगर आप बीमार हैं या आपको इंजरी हुई है या कुछ और दिक्कत हुई है तो फिर आपको एक अच्छा फूड खाने की भी सलाह दी जा सकती है, जो कि जनरल एक लेमैन आदमी को रिक्वायरमेंट नहीं होती है, पर आपको होगी क्यों? क्योंकि आपको इंजरी हुई है या आपको कोई दिक्कत है तो आपको वैसा फूड खाना पड़ेगा, तो वो भी एक तरह से कॉस्ट में ऐड हो जाता है। नेक्स्ट है इसी के under right to interest on damages. अब यहाँ पर क्या है, इंटरेस्ट देना किस चीज़ पर, डैमेजेस पर। जैसे कि भाई 3 लाख रुपए डैमेजेस हैं और इस पर 12% की दर से आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो इस तरह से कई जगह ये कम होता है, कई जगह ये ज़्यादा होता है, उसमें ऊपर नीचे हो सकता है। तो ये भी आप कह सकते हैं कि एक तरह से उसको पेक्यूनरी लॉस के अंदर कवर करने की कोशिश की है। तो ये ब्रीफली दोस्तों डिस्कस किया था हमने डैमेजेस की रेमेडी को लॉ ऑफ टॉर्ट के अंडर, फर्स्ट जो रेमेडी थी। अब चलते हैं सेकंड रेमेडी, जिसको कि हम इंजंक्शंस के नाम से जानते हैं। इंजंक्शंस क्या होते हैं ये आप सभी जानते हैं। जो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है उसके अंदर ये मेंशन किया गया है, जो कि एक ऑर्डर होता है कोर्ट का। कोर्ट आदेश करता है कि आप कुछ करें या कुछ ना करें। परमानेंटली भी हो सकता है ये, टेम्परेरी भी हो सकता है। इसमें जो प्लेंटिफ है उसको ये प्रूव करना पड़ेगा कि भाई मुझे डैमेज कोई नुकसान हो रहा है या कोई डैमेज हो सकता है। इंजंक्शन की रेमेडी को प्रिकॉशनरी भी कहा जाता है और डिस्क्रिशनरी भी कहा जाता है। डैमेजेस की रेमेडी होगी, इंजंक्शन की भी होगी। अब तीसरी जो है वो है specific restitution of the property, जिसमें कि अगर प्लेंटिफ कोर्ट जाता है और वो ये कहता है कि भाई मेरी जो प्रॉपर्टी है इससे मुझे क्या किया गया है, वंचित कर दिया गया है, मुझे इससे अलग कर दिया गया है गलत ढंग से, तो कोर्ट ऑर्डर कर सकता है कि भाई इसकी प्रॉपर्टी को रेस्टिट्यूट किया जाए या रिस्टोर बैक किया जाए, यानी कि प्लेंटिफ को वापस दी जाए। तो इसलिए कहा जाता है रेस्टिट्यूशन ऑफ द प्रॉपर्टी. अब यहाँ पर फ्रेंड ये जितनी भी रेमेडी थी ये क्या थी, जुडिशियल रेमेडीज थी, यानी कि डैमेजेस, इंजंक्शंस और रेस्टिट्यूशन ऑफ द प्रॉपर्टी, ये सारी जुडिशियल रेमेडी थी। और स्टार्टिंग में हमने एक्स्ट्रा जुडिशियल रेमेडीज की बात भी की थी। अब क्योंकि ये एक्स्ट्रा जुडिशियल है यानी कि कोर्ट से बाहर, पार्टी खुद भी खुद करे, कोर्ट का इसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होगा। जिसमें कि सबसे पहले है सेल्फ हेल्प, यानी कि अगर कोई आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है तो आप एक रीजनेबल जो फोर्स यूज़ करके उसको रिपेल कर सकते हैं, उसको रोक सकते हैं, उसका विरोध कर सकते हैं ताकि आपको वो नुकसान ना हो। पर इसमें यह ध्यान रखना पड़ता है कि आपकी जो फोर्स हो वो रीजनेबल हो। दूसरा है री एंट्री ऑन the land. ये सिर्फ लैंड के मैटर में है, जहां पर कि आपको कोई आपकी लैंड से बाहर करने की कोशिश करे तो आप दोबारा से री एंट्री करके एक रीजनेबल फोर्स और रीजनेबल मीन्स के जरिए जो है वो अपनी जो लैंड है उसको अपने अधिकार में ले सकते हो। बट अगेन ये पीसफुली होना चाहिए। अब पीसफुली कैसे हो सकता है ये बड़ी सोचने वाली बात है। नेक्स्ट है एक्सपल्शन ऑफ द ट्रेसपासर, यानी कि आपकी लैंड, आपकी प्रॉपर्टी, आपका घर पर कोई ट्रेसपास करता है, आपकी परमिशन के बिना एंट्री करता है तो आप उसको भी वहाँ से निकाल सकते हो। Again reasonable force, reasonable means. और साथ ही साथ जो ट्रेसपासर है ये बेहतर होगा कि आप फोर्स यूज़ करने से पहले उसको एक अपॉर्चुनिटी दे कि भाई आप मेरी लैंड, मेरी ज़मीन, प्रॉपर्टी जो भी है उसको छोड़ के बाहर निकल जाएं।
अगर वो नहीं जाता है तो फिर आप उसमें कुछ इंटरफेरेंस कर सकते हैं। नेक्स्ट है रिसेप्शन ऑफ the goods. अब ये गुड्स से रिलेटेड है, यानी कि मान लीजिए जैसे कि आपका कोई गाय, बैल या कोई बफेलो या कोई भी और जानवर या कोई और कोई गुड्स जो है कोई आदमी अपने पोजेशन में ले लेता है गलत तरीके से, तो आपके पास ये राइट है कि आप उसकी प्रॉपर्टी पे जाके अपना जो गुड्स या अपनी जो चीज़ कोई भी हो उसको क्लेम कर सकते हो। और ऐसा करते वक्त जब आप एंटर करोगे उसकी प्रॉपर्टी पर तो उसको ट्रेसपास नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट है अबेटमेंट ऑफ the nuisance. अगर कोई आपकी लैंड, आपकी प्रॉपर्टी, अपने मकान पर कोई किसी तरह का न्यूसेंस जो है गलत तरीके से क्रिएट कर रहा है तो आपके पास ये राइट है कि आप उसको अबेट कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं। जैसे कि किसी का कोई पेड़ है जो कि आपके लैंड पर उसका कुछ भाग है, आप उसको बताएं कि भाई ये जो है ये न्यूसेंस क्रिएट कर रहा है, इससे मुझे ये परेशानी हो रही है। अगर उसको नहीं रिमूव करता है तो आपके पास राइट है कि आप उसको रिमूव कर सकते हैं। और ऐसा करने के लिए अगर आपको दूसरे की लैंड पे जाके कुछ करना पड़ता है उनको रिमूव करने के लिए तो वो भी आप कर सकते हैं। बट अगेन प्रिकॉशन यहाँ भी है कि भाई आपको उसको पहले तो बताना है कि भाई इसको रिमूव कर लो, अगर वो नहीं करता है तो फिर आप करिए, मिनिमम डैमेज करिए, यानी अननेसेसरी डैमेज मत करिए, और उस तरीके को अपनाएं जो कि लेस हार्मफुल हो, यानी कि जिससे नुकसान जो है वो कम से कम हो। इसके अलावा भी दोस्तों एक और रेमेडी है जिसको डिस्ट्रेस डैमेज एंड फिजेंट कहा जाता है, जिसमें कि आपकी लैंड या पोजेशन पर किसी तरह का कोई व्यक्ति, वस्तु या कोई जानवर आता है जिससे कि आपको नुकसान हो रहा है, आप चाहें तो उसको डिटेन कर सकते हैं, यानी अपने पास रख सकते हैं, और जो भी उसका मालिक होगा उससे डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं, और आपको जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई जो है इस केस में की जाएगी। अगर वो व्यक्ति है तो वो खुद करेगा, अगर वो कोई जानवर है तो उसका मालिक जो है वो आपकी भरपाई करेगा, और आपके पास राइट है कि आप उसको डिटेन करें जब तक कि आपके नुकसान की भरपाई नहीं की जाती है। और लास्ट में है दोस्तों रेमेडीज़ हमारे पास under the constitution of India. आप जानते हैं 226 और 32 के अंडर जो एमसी मेहता के केसेस में इन सब चीज़ों को यूज़ किया गया है, तो वो भी एक अवेलेबिलिटी हमारे पास है कि हम अंडर लॉ ऑफ टॉर्ट जो है इस रेमेडी को भी अवेल कर सकते हैं। तो ये है हमारे पास remedies under law of tort. धन्यवाद।